अब और चीज़ जो दिये सार्थ्रे ने वो दिये Freedom and Responsibility Freedom और दाइत्व का बोध सार्थ्रे कहते हैं कि Freedom तो आदमी का essence है इसके लिए भी बड़ा शब्द उन्होंने क्रियोग किया है Man is condemned to be freedom ये आदमी की नियत ये उसका भाग है आदमी का Free होना वो जिस चीज़ को महसूस करता है और दो चीज़ों की Freedom मानते है Freedom to choose and freedom to take decision निरने लेने की सुतंतरता और अपना काम चुनने की मेरा काम क्या है उसको मैं चुनने का हमारे अभी गीतवा में तो का है करमन ने वादिकार अस्ते करम को चुनने की पूरी Freedom में तुझे पूरा अधिकार है तेरा गौर्ड भी तेरा करम तेह ने कर सकता यही चीज़ यह कह रहे हैं कि आड़ में इस चीज़ को जितना महसूस करता है उतना ही वह सित्वान है मैं फ्री हूँ मेरी चीज़ को कोई मैं किसी से सला तो ले सकता हूँ लेकिन मुझे इस पर फ्राइड इस पर इन्होंने बहुत एक्जामपल दी है एक लड़का आया क्योंकि ये टीचिंग का काम करते रहे न पहले युद्ध, युद्ध से पहले बार तो एक लड़का इनके पास आया कि सर इधर तो युद्ध चला है और उधर मेरी मा बूरी बहुत दादे बिमार है देश से बार बार ये आ रहा है हर यवोग को देश की रक्षा के लिए आना चाहिए ये राउन्द हो रहा है तो सर मै क्या करूँ तो सार्फ से ने कहा यू है एक्तिश responder यूर फिरीडम ये एक फिरीडम थी कि तुम किस से शला लो यू और फिरी तुम किसी पनवारी से भी शला ले सकते थे किसी मास्टर से भी शला ले सकते थे किसी भरभुजे से भी शला लग से थे You have decided to come to me This is your freedom Freedom to choose अब उन्होंना का अब तुम यह देखो कि दाइत तो बोद क्या है The other तो है उनके पृति आपका क्या दाइत तो है और मदर के प्रतिय आपका क्या दाइत्व है ये भी इसमें भी आप फिरी हो चूज करने के लिए आप अगर ये समझते हो को मदर की तुरफ मेरा बहुत ताद है गहरा दाइत्व है बड़ी जम्मेदारी है मेरी तो हरा अद्मी के लिए जी ज़रूरी नहीं है को फौज में जाए सरकार नहीं काई completed नहीं किया आपकी freedom पर चौड दिया अगर सरकार commodity कर दे का 18 साल का हरा अद्मी फौज में जाएगा तब तब आप मजबूर हो जब सरकार ने सिर्फ बार बार चुन रहे हैं नोजवानों देश की रक्षा करो तो कहते हैं उनकी अपील जो है इसको जिम्मेदारी से देखो ऐसे बहुत सारे एक्जामपल दी हैं आप पढ़ेंगे इसको सार्टर की किताब को Being and Nothingness में Being and Nothingness बोड़ इंपॉर्ट की ताहँ है एक और लड़का आया उनके पास उसमें का के मेरे फादर की डेथ हो गई घर में कुछ छोड़कर के ने गए फादर बहुत पैसा हुसा तो मैं अपनी पढ़ाई छोड़कर के अपने बच्चों को और अपने माँ को पालने के लिए मैं अपनी पढ़ाई छोड़कर के एक छोटी मोटी नौकरी जोईन कर रहा हूँ मैं नका कि तुमारे पास बहुत सारे विकल्प हैं उन विकल्पों को अच्छी तरह देखो, जो विकल्प तुम्हारे काम के नहीं है, उनको निशेद करने की शक्ती भी तुम्हारे पास क्या विकल्प है, एक विकल्प तो है कि घर में आभाव है, कुछ भी फादर छोड़ के नहीं गए, करदा छोड़ गए, और मेरे उपर इ लिकल्प तुम्हारे के निकाल दूँ, गो फॉर बैगिंग, जाओ भीक मांगो, एक विकल्प यह है कि मैं अपनी मा को किसी ऐसे होम में छोड़िया हूँ, जहां ओल डेज होम है, मां छोड़िया हूँ, यह भी एक विकल्प है, आफ्टर कैल्कुलेटिंग अल दीज विक किन चीज़ों की, तु टेक डिसिजन, कहते हैं, यू हव ते कम ही हर, मेरे पास तुम आये हो, मैं तुम्हें अड़वाई दे सकता हूँ, निरना ने कर सकता हूँ, मैं और भी विकल्प बता सकता हूँ, क्या-क्या विकल्प है, उन विकल्प मैं से चूद करो, और जो विक शत्यगीता में कहा है, जो शंचे में पड़े रहते हैं, कि ये करूँ है, ये करूँ है, उनका नाश हो जाता है, टेक डिसिजन, लेकिन टेक डिसिजन, आफ्टर कैल्कुरेटिंग और तो कहते हैं, मैंने सारे विकल्प तुम्हें बता दी, अब ये डिसिजन लेना तुम आदमी ने मेरी इज्जत लूट ले, अब मुझे क्या करना चाहिए, मैं सुिसाइड करूँ, मर जाओँ या क्या करूँ, इन्हों ने कहा है, आपका दो विकल्प थे, जिन्दगी और इज्जत, इन दो विकल्प से चुनना था, आपने फ्रीडम क्यों ने एक्साइज की, आदमी का तो लक्षन ही है, फ्रीडम, फ्रीडम to choose and फ्रीडम to take decision, और कहते है, तुमने जब अपने फ्रीडम एक्सराइज की होगी, तो तुमने का कि लाइफ is more valuable than इज्जत, तुमने उसके साफ साथ ले लिया, तुमने लाइफ मिल गई, ठीक है, अब इसमें परिशान हो अगर तुम यह तै करते हैं कि लाइफ इतनी important नहीं है, इज्जत important है, तब यह हो सकता था कि भई उन्हों ने इज्जत लूट ली, तो मैं जाके suicide कर लों मर जाओं, या वहाँ उनकी pistol के सामने आ जाते हैं कि pistol मार दे इज्जत में, तो कहते हैं, decision तो तुमने लिया है, हर decision decision की तुमारी जिम्मेदारी है, तो ऐसी बहुत सारी example है इन्हों ने दी हैं, और उसमें कहा है कि इस decision में सबसे बड़ी चीज़ है, कोई universal law ने बना साया है, ये युद्ध हो रहा है, तो सारे आदमियों को युद्ध में जाने पड़ेगा, मा बूरी मर रही है, उन्हों का वहाँ आपको देखना पड़ेगा, दाइत तु बोध, मेरे उपर किस चीज़ की कितनी जिम्मेदारी है, दी अधर की अगर मेरे उपर जादे जिम्मेदारी है, दी अधर का मतलब समाद और देश की, तो एक मदर के दस मदर भी हो, ठोकर मार के मर जाएगी, मर जाना और अगर आपका मदर की तरफ कर्टब बूध आप समझते हो, कि मैं अगर लड़ाई में चला गया, तो इसको कोई पानी पिलाना वाला भी नहीं होगा, इस बुड़ियाओ को कोई दबाई देना वाला भी नहीं है, तो मदर के साथ, तो कर्टब बूध जो है अपना, यही गी आदमी को आदमी बनाता है, अगर आप आदमी हो, तो फील इस तिंग, रिस्पॉंसमिलटी ट्वर्ड्स, दो ही चीजह हैं, रिस्पॉंटिटी ट्वर्ड्स आइबर सेवा करना जाता हूँ, और बर्फ पढ़ रही है, तो अगले दिन मैं बीमार हो कि अस्पताल में चल जाओग, क्या सेवा करी मैंने, एक कल्पना से मैंने कि मैं लोगों की सेवा करना चाहता हूँ, लेकिन दाइत बोध अपनी तरफ ही है मेरा, मुझे देखना है कि मैं बीमार नहीं होना चाहिए अगर मैं बीमार हो गया तो किसकी मा ना मा की सेवा कर सकता हूँ ना समाज के तो इस तरह से इनों ने सारे दाईत वोद की बहुत सारी एक्जामपलें दी हैं कि आपको जिम्मेदारी का एहसास और जिम्मेदारी के सामने कलपना कौन कौन से विकलप हो सकते हैं उनको पूरी तरह देख करके जल्दी में कोई फैसला मत करो ये विकलप भी हो सकता है ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है किसी से सला भी अगर लोगे उसमें का मैं तुम्हें सला दे सकता हूं मैं आपके पर साट से के जितने लड़के आए कोई-कोई समस्य होने का मैं सुम्हें सला सिर्फ सला दे सकता हूं कहते हैं ये भी तुम्हारा अपना डिसीजन है कि तुम सला लेने मेरे पास आए फ्रीडम तु टेक डिसीजन तुम किसी गरत आदमें के पास भी जा सकते थे तो तुम मेरे पास आए तो इसलिए मैं तुम बता रहा हूं कि दाई तुम्हारा है अपना बोद समझो कि जिम्मेदारी मेरी किस की तरफ जितनी जादे है और तब जागे फैसल रहो इसमें कोई यूनिवर्सल लौ नहीं बन सकता आपको खुद अपना फैसला करना पड़ागा लेकिन दो चीजें आप सैकरिफाइस नहीं कर सकते यू अगर मैन हो आप तो दो चीजें प्रीडम तु चूज यूर एक्षन कोई आपके पर एक्षन लादना चाहिए रहाँ जूहता है जूता मारओ उसके I am free to choose my action और जो एक्षन मैं चूज करऊंगा उस मैं सारे विकल्प सोच करके चूज करूंगा ये भी विकल्प है ये भी विकल्प है ये भी विकल्प है इस में इस विकल्ब को मैं चूज कर रहा हूँ, तो जैसे सार्थ ने का, मुझसे एडवाईस तो ले सकते हो तुम, लेकिन मैं डिसीजन नहीं दे सकता हूँ, अगर कोई डिसीजन इंपोस करता है, तो वो आपकी फिरीडम को कर्टेल कर रहा है, डिसीजन आपने ला है, और दस जगे से एडवाईस ले लो आप, एक आदमी ये एडवाईस देगा, एक ये देगा, किसकी एडवाईस माननी है और किसकी रिजैट करनी है, ये निशेद की शक्ती तो आपके अंदर है, तो आपने दस आदमियों से सलाली, किसकी सला मानोगे ये, तो टेक डिसीजन, अ गहर जिम्मेदार आदमी को उसने शुरू में कहा था, कि जो गहर जिम्मेदार होते हैं, जिनमे कोई भाव नहीं होता था जिम्मेदारी का, तो शुरू में उसने कहा था, वो एनिमल होते हैं, अब कुटा जो है, तो कोई जिम्मेदारी नहीं कि मेरा बच्चा पढ़ा या न नहीं हैं वो सर्वाइब कर रहे हैं एज एनिमल और जो आदमी जिम्मेदारी लेकर खड़ावता अगर नहीं ये मेरी जिम्मेदारी है आप कोई डिसीजन लेते हो और उस डिसीजन से किसी को अगर गरत नुक्सान हो जाता है तो ट्रंप टेक रिस्पॉंसबिल्टी मैंने त जिम्मेदारी का बोद जो है ये इनसानियत की निशानी है ये अस्थित्व की निशानी है तो हमने अस्थित्वाद का जो सबसे महत्पॉन किताब है उसके जो महत्पॉन पहलू है तो किताब तो बहुत इंपॉर्टन है बहुत बड़ी है कमी का भाव महसूस करो अभी तो मुझे बहुत आगे बढ़ना है, जितनी भी आल्टरनेट ऐसे आते हैं, जो आल्टरनेट मेरी इस कमी के साथ में करते हैं, उनको निशेद करने की शक्ति करो, और जो अपने आदर्स हों, ऐसे कलपना के आदर्स मत बनाओ, रियल आदर्स, जीवन के लक्स बनाओ, रियलाइजेबल हों, और तीसरी चीज जिम्मेदारी का एहसास महसूस करो, करतब बें बोद, तब तो आप अस्षित्वान मानव हो, नहीं तो आप मानव नहीं हो, मानव से नीचे बहुत सारे पश्यू हैं, आप इस शेर भी हो जाओगे, तब भी एनिमली रहोगे, शेर क अभी कोई जिम्मेदारी महसूस नहीं करता, आपको जिस शेर तो बड़ा सकड़ा होता है, उनना का होता तो है, लेकिन है तो अनिमल, और भी हाथी बड़ा दबरदस होता है, अबे हाथी भी है तो अनिमल, जिम्मेदारी का, आदमी की पैचान है, to choose our action and to take decision, ये जो चीज अगर नहीं है तो तुम आदमी होई नहीं जानवर हो, तो जिम्मेदारी का एहसास, और अपने आपको सुतंत्र इन, ये चीज़ें आपको दोना चीज़ें, तो हमने सारी इतनी बड़ी किताब जो है इनकी, being and nothingness, जिसको हम करते तो कही दिन लग जाते, तो इसलिए हमने चोटा करके उसको कर दिया, अब अन्तिन चीज़ कल देख लेंगे और इनको विदा कर देंगे झाल